To all student, again आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल JE scorer में। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPPCL JE NOTIFICATION के बारे में। एक नई अपडेट सामने आ रही है UPPCL JE को लेके, और सेम इन्फॉर्मेशन मैंने अपने ग्रुप के अंदर भी दी थी कि हो सकता है कि UPPCL JE का एडवर्टाइजमेंट पहले आए UPPCL AE का, क्योंकि, क्योंकि जो एक्सपेक्टेड था मुझको कि UPPCL AE का एडवर्टाइजमेंट तब तक रिलीज नहीं हो सकता जब तक UPPCL AE में फाइनल बच्चों की ज्वाइनिंग ना हो जाए। और UPPCL JE में बच्चों की ज्वाइनिंग हुए भी करीब 4-5 महीने से ऊपर हो चुका था, तो ये एक्सपेक्ट हो रहा था कि यार UPPCL JE की वैकेंसी आने वाली है, कितनी सीट आएगी, क्या था, उसके ऊपर थोड़ा सा फाइल का प्रोसेस चल रहा था डिपार्टमेंट में। अब वो सारा चीज़ कंप्लीट हो गया है और अब हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि पहले UPPCL JE की वैकेंसी आएगी। और दूसरी बात, UPPCL AE की वैकेंसी डिले होने के पीछे दूसरा रीज़न ये है कि दोनों वैकेंसी की रिक्रूटमेंट के बीच में कुछ डिफरेंस होना चाहिए टाइम का, क्योंकि जो 2024 का इलेक्शन है उसके लिए ये दोनों वैकेंसी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली हैं सरकार के लिए। तो UPPCL AE के जो, जो कंप्लीट होगा जो प्रोसेस, वो लगभग लगभग मेरे हिसाब से 2023 के लास्ट तक कंप्लीट होना चाहिए, ताकि जब 2024 का लोकसभा इलेक्शन है तो लोगों के दिमाग में, बच्चों के दिमाग में ये बात रहे कि यार अभी रिक्रूटमेंट हुई थी। तो एक बार हम लोग बात कर लेते हैं कि UPPCL JE 2023 का नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है और क्या ये नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आ रहा है और कैसे हम लोग को इतने कम समय में इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहिए। पहले तो हम लोग समझ लेते हैं कि नोटिफिकेशन में सीट कितनी है। देखिए, अप्रॉक्स अगर सीट की बात की जाए वो शायद 252 सीट बता रहे हैं मुझको, आ, कई लोग 245 भी कह रहे हैं, बट 252 सीट का जो, जो मेरे पास भेजा था फोटो, 252 सीट के आसपास बता रहे हैं। ठीक है, अब मुझे नहीं पता प्लस माइनस क्या होगा, जो मुझको बताया गया है I am, मैं आपको वही चीज़ बता रहा हूँ। 252 सीट की उम्मीद है UPPCL JE के लिए। और जो नोटिफिकेशन का ये लोग अपडेट बता रहे हैं, NOTIFICATION UPDATE प्रोबेबली आप लोग का जैन एंड या फेब मिड तक आ जाएगा, प्रोबेबली मैक्सिमम बता रहा हूं आपको मैं, फेब मिड, उम्मीद है जैन एंड तक आपका नोटिफिकेशन रिलीज हो जाएगा, जो अभी नई अपडेट आ रही है। एग्जाम आप लोग मान के चलिए फरवरी, मार्च, अप्रैल, एग्जाम का तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन तब भी ये अप्रैल के स्टार्टिंग में जाएगा।
या मार्च एंड तक जा सकता है, या हो सकता है यार अप्रैल मिड में भी हो जाए, बट ये आप लोग की ड्यूरेशन है। तो अगर आप लोग देखेंगे तो अब से आपके पास हार्डली कितने महीने रह गए हैं, चार महीने हैं, फोर मंथ लेफ्ट है। और अब अगर अब भी आप लोग बोल रहे हैं कि सर एडवर्टाइजमेंट कब आएगा, तो भैया सिलेक्शन नहीं होने वाला। चार महीने बचे हुए, चार महीने में आप लोग अपनी पूरी जी जान लगा दीजिए। रात में कम सोएँ, तीन चार घंटा सोएँ चलेगा, बट सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। एक चीज और बता दे रहा हूं आप लोग को, अगर आपको किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना है, चाहे हम यूपीपीसीएल की बात कर लेते हैं, तो आप लोग का सिलेबस कंप्लीट होना मस्ट है। जो काफ़ी लोग कहते हैं या काफ़ी टीचर को मैंने सुनते हुए, बोलते हुए सुना है कि यार आप लोग नेटवर्क कर लो, पावर सिस्टम कर लो, मशीन कर लो, ये साठ परसेंट हो गया। यार साठ परसेंट लेके करेंगे क्या? कट ऑफ तो सत्तर परसेंट जा रही है, पचहत्तर परसेंट जा रही है, और ये और कोई ज़रूरी नहीं है कि इसके सारे क्वेश्चन आपको सही हो। तो सिलेबस कंप्लीट होना ज़रूरी है। सिलेबस में जितने भी नए सब्जेक्ट इंक्लूड हो रखे हैं, जैसे पीएलसी हो गया, ऑटोकैड हो गया, इन्वायरमेंट हो गया, और इसके अलावा जितने भी आप लोग के ये अपने सब्जेक्ट हो गए, मैनेजमेंट वाले सब्जेक्ट हो गए जितने आप लोग के ना, फिर फिजिक्स केमिस्ट्री हो गया आप लोग का, और इंजीनियरिंग मैथमेटिक हो गया, ये सारे सब्जेक्ट आप लोग के कंप्लीट होना चाहिए बाय हार्ट। इसके अलावा जो आप लोग का हीटिंग, वेल्डिंग, इल्यूमिनेशन का टॉपिक होता है वो तो होता ही होता है, और जो कोर सब्जेक्ट्स आप लोग के बच गए हैं ये तो आप लोग को करना है। इसके अलावा माइक्रो प्रोसेसर भी कंप्लीट होना चाहिए और माइक्रो कंट्रोलर भी आप लोग का कंप्लीट होना चाहिए। तो ये तो आप लोग का टेक के अंदर कंप्लीट होना चाहिए अगर आप लोग सिलेक्शन के लिए सोच रहे हैं। अलॉन्ग विद this आप लोग का नॉन टेक पोर्शन पूरा कंप्लीट होना चाहिए। नॉन टेक जो फिफ्टी मार्क्स का आता है, आप लोग एप्टी रीजनिंग को अभी के लिए छोड़ सकते हैं क्योंकि बच्चा जनरली कर ही लेता है। आप लोग अभी फिलहाल जीएस पोर्शन पे और हिंदी पोर्शन पर फोकस कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा आपको एक काम और समझना चाहिए कि, कि सपोज कीजिए कि आप लोग टारगेट कर रहे हैं कि यार हाँ ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं रह गया, आप लोग सपोज कीजिए टारगेट कर रहे हैं ये पंद्रह दिन में, हाँ एक रुकिएगा, सपोज करिए आप लोग टारगेट कर रहे हैं कि भाई पंद्रह दिन के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर हम लोग एक्स वाई जेड सब्जेक्ट को पढ़ेंगे। सपोज कि आपने टारगेट किया पंद्रह दिन के अंदर मैं अपना मशीन कंप्लीट करूंगा, पावर सिस्टम कंप्लीट करूंगा, और सपोज कीजिए कि आप लोग कह रहे हैं सर्किट थ्योरी कंप्लीट करूंगा और ईडीसी कंप्लीट करूंगा। तो अगर आप इसको कंप्लीट कर रहे हैं ना, तो ये बात याद रखिएगा कि इन्हीं पंद्रह दिन में आप लोग को रेस्ट सब्जेक्ट को रिवाइज करना है। जैसे सपोज कीजिए आप लोग का पावर इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, बेसिक आता है, कंट्रोल सिस्टम का बेसिक आता है, माइक्रो प्रोसेसर हो गया, मेजरमेंट हो गया ना, तो इनको आप लोग रिवाइज करेंगे तब तो चलेगी आपकी गाड़ी। जिनको आप कंप्लीट करेंगे कंप्लीट इन द सेंस जैसे मैं करवा रहा हूं वैसे कंप्लीट कीजिए, और रिवाइज इन द सेंस जो आपके पास नोट्स पड़े हुए हैं वो। और एक चीज मान लीजिएगा भैया, ट्रेंडिंग क्वेश्चंस का जमाना हो गया है, तो इनके ऊपर पूरा ध्यानपूर्वक दीजिएगा। पहले भी गलती करके अगर दोबारा सेम गलती करेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा, तो ट्रेंडिंग क्वेश्चंस को जरूर कीजिए, ठीक है। जो मेरी त्रिशूल 2.0 का जो सीरीज चल रहा है और जो मैंने ओ सी एम टी क्यू में आप लोगों को पूरी थ्योरी करवा रखी है, उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिए। इतना कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। और कोशिश ये कीजिए कि आप भैया जैन एंड तक अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लें, जैन एंड तक अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लें, फुल सिलेबस हो जाना चाहिए आपका टेक्निकल का। और भैया जीएस मेरे एंड से कंप्लीट हो जानी चाहिए आप लोग के लिए, क्योंकि मैं चाहता हूं फरवरी में और मार्च में हम लोग खाली रिवीजन करें, ओनली रिवीजन। और अभी भी कह रहा हूं टाइम कम है, don't see other YouTube channel. अगर आप लोग मुझ पे ब्लाइंडली ट्रस्ट करते हैं और ब्लाइंडली फॉलो करते हैं, और अगर आप लोग ओ सी एम टी क्यू का पार्ट है, don't trust any other YouTube channel. Again I am saying, आपको सिलेक्शन चाहिए, सिलेक्शन करवाने की जिम्मेदारी मेरी है, but don't see other YouTube channel, क्योंकि वो आपका टाइम वेस्ट करवाएंगे। सब टीचर अच्छे होते हैं, बट जैसा मैंने बताया कि भैया जब तक आप लोग आर ओ एस नहीं डालेंगे तब तक सिलेक्शन नहीं होगा। और शायद अगर आर ओ एस फैक्टर उन लोगों ने डाल दिया होता तो शायद आज वो लोग भी सिलेक्शन कमेटी का हिस्सा होते, ठीक है। नहीं ज्वाइन करते वो एक अलग चीज़ था, बट हाँ एटलीस्ट उनके पास भी होता कि वो आप लोग को लाके रिजल्ट दिखा सकते हैं। मैं दोबारा से रिपीट करता हूँ, कई चीज़ें रिपीट करता हूँ बार बार कि एग्जाम में सिलेक्शन लेना एक सब्जेक्ट का खेल नहीं है, आपके सारे सब्जेक्ट हैंडी होने चाहिए, सारे सब्जेक्ट आपके आपके ऊपर कमांड होनी चाहिए। और आर ओ एस का फैक्टर जब तक आप लोग ऐड नहीं करेंगे सिलेक्शन नहीं होगा। इसके अलावा जितने बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं या अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं, अभी सफिशिएंट टाइम अवेलेबल है, आप लोग je scorer का ओ सी एम टी क्यू बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप लोग ने डिप्लोमा प्लस बीटेक कर रखा है, इसके अंदर आप लोग को कंप्लीट टेक मिलेगा, नॉन टेक मिलेगा और त्रिशूल 2.0 कंबाइन मिलेगा, जिसके अंदर हम लोग ट्रेंडिंग क्वेश्चंस करते हैं, जो नए नए क्वेश्चंस बन रहे हैं। अब इसके अंदर O C M T Q batch for A की फीस अभी 1499 चल रही है, टिल 1 जैन तक फीस है इसकी। इसके बाद इसकी फीस 1799 हो जाएगी। अगर आप लोग ने खाली डिप्लोमा कर रखा है और यूपीपीसीएल और अदर स्टेट की तैयारी कर रहे हैं जेई की, तो आप यूपीपीसीएल यूपीआरवीएनएल बैच को ज्वाइन कर सकते हैं je scorer के।
इसके अंदर भी आप लोग को सब चीज़ सेम मिलेगा up to the level of JE exam. और इसकी करंट फीस जो चल रही है वो वन टू डबल नाइन चल रही है टिल वन जैन तक। उसके बाद इसकी फीस हो जाएगी वन फोर डबल नाइन, ठीक है। वैलिडिटी वन ईयर की है, तो लगभग लगभग आप लोग को एक सौ दस, एक सौ बीस रुपये पड़ रहा है एक महीने का, ठीक है। तो वैलिडिटी वन ईयर की है। कोर्स के लिए एनरोलमेंट करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऐप का लिंक दे रखा है, वहाँ से कर सकते हैं। या और किसी भी तरह का डाउट होता है तो आप लोग इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दे रखा है उस पर आप लोग काम, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, eight five triple eight three five two five six. और अपना लास्ट एफर्ट दे दीजिए मेरे साथ में। जितने बच्चे O C M T Q batch के हैं भैया, O C M T Q batch खोल के अच्छे से रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। त्रिशूल 2.0 की जितनी क्लासेस हो रखी हैं उनको रिवाइज कर लीजिए, हम लोग जल्दी सारी क्लासेस को कंप्लीट कर लेंगे। Thank you so much, thank you so much. मिलते हैं आप लोग से अपनी क्लास में। Thank you so, thank you so much.